Hello guys welcome back to my channel again it's Abhi bonsai here आप जो यहाँ पे देख रहे हैं, इस पॉट को कहते हैं half moon bonsai pot. तो ये half moon bonsai pot मैंने कैसे बनाया, इस वीडियो में आपको ये बताने वाला हूँ। और इसके ऊपर ये bonsai मैंने लगाया है जंगल जलेबी का। तो चलिए गाइस देखते हैं। यहाँ पे मैंने सबसे पहले ले लिया है एक बलून। बलून को हम फुलाएँगे। जितना हमको शेप चाहिए हमारे पॉट का, वैसा हम उतना बड़ा बलून लेंगे और उसको एक प्लेस कर देंगे जहाँ पे वो बलून फटे नहीं। तो गाइज़ हम लोग उसके ऊपर लेंगे सीमेंट, ये आप देख सकते हो। तो ऐसे पाउडर सीमेंट को आप ले लीजिए, एक के जी या दो के जी जितना ले लीजिए और उसको अच्छे से मिक्स कर लीजिए पानी के साथ। थोड़ा सा जाड़ा पेस्ट बनाइए, मतलब जिससे वो एकदम डह ना जाए, थोड़ा वहाँ चिपक के रहना चाहिए, इतना आप पेस्ट बनाइए जैसे आप देख सकते हैं मेरे वीडियो में। और बलून के ऊपर रखने के बाद इसको हल्के हल्के हाथों से या फिर आप जैसे अच्छे लगे ब्रश से उसको फैला दीजिए। इसको हम लोग तीन प्रोसेस में करेंगे। जैसे आप देख सकते हो यहाँ पे मैं सीमेंट लगा रहा हूँ। सीमेंट लगाने के बाद उसको थोड़ा सूखने देंगे, फिर उसके ऊपर थोड़ा सा सीमेंट डालेंगे, फिर उसको सूखने देंगे, फिर थोड़ा सा सीमेंट डालेंगे। क्योंकि एक ही बार में अगर हम लोग सारा सीमेंट डाल देंगे तो वज़न की वजह से सारा डह के नीचे चला जाएगा। जैसे आप यहाँ पे देख सकते हो मैं यहाँ पे सीमेंट डाल रहा हूँ तो नीचे की तरफ चला जा रहा है, वहाँ पे रुक नहीं रहा है। तो इसकी वजह से हमारा जो पॉट है वो थोड़ा कमज़ोर बन सकता है। बट अगर हमें गाइस एक स्ट्रॉन्ग पॉट बनाना हो तो हमें इसको तीन या चार बार में बनाना पड़ेगा। जैसे मैंने यहाँ पे अभी इसको एक लेयर बना दिया है अच्छे से, इसको मैं थोड़ी देर सूखने दूंगा। फिर देखिए कि अभी मैं इसको क्या करूँगा। जैसे ये सूख गया आधा घंटे तक, थोड़ा सा सूखा है, ज़्यादा नहीं सूखा है, फिर उसके ऊपर मैं थोड़ा थोड़ा और सीमेंट डालने का स्टार्ट करूँगा। तो इससे क्या होगा कि उसका जो ग्रिप मिलेगा और वो अच्छे से चिपक जाएगा दूसरे सीमेंट के साथ, और हमारा सीमेंट का जो लेयर है पॉट का वो थोड़ा स्ट्रॉन्ग बन जाएगा, उसका बेस और भी स्ट्रॉन्ग बन जाएगा, जिससे वो जल्दी टूटेगा नहीं। तो गाइज़ यहाँ पे मैंने इसको तीन बार में किया है, पर वीडियो में मैंने इसको दो ही बार दिखाया है, तो आप कंफ्यूज मत होइएगा। जब तक आपको ये सेटिस्फाई नहीं हो जाए कि आपका पॉट अच्छे से थोड़ा मोटा हो गया है और वो जल्दी टूटेगा नहीं, तब तक आप उसका लेयरिंग कर सकते हैं ऐसे। सो गाइज़ इस half moon पॉट का जो लेयर है वो हमको थोड़ा रफ दिखाने के लिए मैं ऊपर ऊपर से ना सीमेंट के ड्रॉप्स डाल रहा हूँ, ताकि वो ऐसा पत्थर जैसा लुक आए उसका। और गाइज़ जब मैं इसके शेप से सेटिस्फाई हो गया, उसके ऊपर से मैंने सीमेंट के जो पाउडर है वो मैंने छिड़क दिया, ताकि ऊपर से थोड़ा और ज़्यादा रफ लुक आए अच्छे से। तो ये मैंने ऊपर से थोड़े थोड़े इसके पाउडर छिड़क दिए, इसको सूखने में और भी ज़्यादा आसानी होगी। तो गाइज़ इसको मैंने कम से कम चार दिन तक सुखाया है, और चार दिन सुखाने के बाद आप यहाँ पे देखिए हमारा जो पॉट है वो रेडी है। जो बलून है, बलून का हवा थोड़ा सा कम हो गया, क्योंकि बलून ऐसा ही रहता है, आप कोई भी बलून फुलाइए शाम तक वो थोड़ा सा कम हो ही जाता है। तो ये तो चार दिन बाद थोड़ा सा कम हो गया है। ये गाइस हमारा पॉट हो गया है रेडी। अब हम करेंगे इसके सेंटर में छेद और इसको हम लोग रेडी कर देंगे bonsai के लिए। सो गाइस ये है मेरा half moon pot, bonsai pot. ये थोड़ा रफ लुक दिख रहा है, मुझे तो बहुत ही पसंद आया। आपको कैसा लगा है कमेंट सेक्शन में प्लीज़ बताइएगा। तो गाइस जबकि हमारा पॉट रेडी हो चुका है तो हम इसके लिए अभी रेडी करेंगे bonsai जो इसके ऊपर सूट करें।
सो गाइज़ यहाँ पे मैंने लिया है मेरा फेवरेट जंगल जलेबी, जिसको इंग्लिश में पिथेसेलोबियम भी बोलते हैं। तो गाइज़ इसका शेप मुझे बहुत ही अच्छा लगा और मुझे नहीं लगा इसको bonsai pot flat pot में रखना चाहिए। इसका शेप ही मुझे लगता है बना हुआ है ताकि मैं इसे half moon पॉट में रखूँ। तो गाइज़ चलिए इसको हम रेडी कर लेते हैं यहाँ पे। इसको ट्रेनिंग पॉट से हम बाहर निकाल लेंगे। सो गाइस इसको हमने बाहर निकाल लिया है। अभी इस पॉट को हम साफ़ करेंगे और इसके रूट बॉल को बाहर निकालेंगे। देखिए इसका रूट बॉल इतना हो गया है तो हमें इसके रूट बॉल को भी कट करना पड़ेगा। तो वो भी हमने कट करके छोटा कर लिया है। अभी हम लोग अपने पॉट को रेडी करेंगे। सबसे पहले मैं यहाँ पे बड़े बड़े पत्थर डालूँगा अंदर ताकि जो पानी है वो अच्छे से ड्रेन हो जाए। उसके ऊपर मैं डालूँगा कि गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट का जो मिक्सर है वो। तो अच्छे से दो लेयर बना दिए। अभी हम अपने ट्री को वहाँ प्लेस कर देंगे अच्छे से कि थोड़ा झुका हुआ लगना चाहिए। वो half moon पॉट के बाहर आना चाहिए, ऐसा दिखना चाहिए। जहाँ भी आपका पेड़ स्टेबल रहे वहाँ रख दीजिए और ऊपर से डाल दीजिए हमारा गार्डन सॉइल और वर्मी कंपोस्ट का मिक्सचर। अच्छे से इसको थोड़ा दबा दीजिए, उसके बाद इसको वाटरिंग करें और चार से पाँच दिन तक इसको शेड में रहे, डायरेक्ट धूप में ना निकालें। सो गाइस रेडी हो गया है हमारा half moon pot bonsai के साथ। तो इसका लुक तो मुझे बहुत ही पसंद आया। आपको कैसा लगा प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए और ऐसे ही सपोर्ट करते रहिए मेरे चैनल को, ऐसे ही हमारा फैमिली बड़ा होता रहेगा। अगर आपको भी bonsai पसंद है तो प्लीज़ सब्सक्राइब my channel और ये वीडियो को शेयर करें अगर हो सके तो। Thank you very very much guys for watching.